हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको चेन और सिंगल स्टिच बनाना बताया था आज हम डबल क्रोशे स्टिच बनाना बताएंगे सबसे पहले हमने चेन ली है ठीच चेन एक्स्ट्रा बनाकर उन को किरोशिया के उपर से लाकर यह देखी फूर्थ चेन में डालके अपनी उन को महाँ से निकालेंगे तो हमारे पास थ्री लूप सा गए अब उन को किरोशिया के उपर से लाएंगे और पहले दो लूपस में से निकालेंगे दुबारा देखिए उन को किरोशिया के उपर से लाकर पहले दो लूपस में से हम निकालेंगे तो हमारे पास किरोशिया के उपर दो लूपस आ गए अब दूबारा से उन को किरोशिया में डालके इन ही दो लूप में से वापस निकालेंगे तो यह हमारा double crochet stitch बन गया यह देखिए दूबारा बनाते हैं चेन के अंदर डालके किरोशिया को उन निकालेंगे तो हमारे पास three loops हैं अब किरोशिया को निकालेंगे तो हमारे पास टू लूप्स आ गए अब इन्ही टू लूप्स में से दुबारा से उनको निकालेंगे तो हमारा डबल क्रोशिय स्टिच बन गया यह देखी इसी तरहां से थ्री लूप्स में से टू लूप्स बनाएंगे फिर टू में से वन बनाएंगे तो हमारा डबल क्रोशिय बन गया देखी इसे निकालना है बहुत इजिली निकल जाएगा थोड़ा हाथ लूज रखे तो लूप्स टू लूप्स में से वन लूप बन गया यह देखी हमारा डबल क्रोशिय स्टिच इजिली बन रहा है कि अब इसी तरह से हम अपनी पूरी चेन कंप्लेट करेंगे यह देखी है सेम पैटरन को फोलो करते हुए हमारी पूरी चेन पे डबल क्रोशिया बन गया है अब हम लास्ट स्टिच पे डबल क्रोशिया बनाएंगे अब इसकी बैक साइड बनाते हुए तीन चेन लेंगे अब इसे वापिस घुमाते हुए सेम पैटरन से हम अपने डबल क्रोशिया बनाएंगे देखिए थ्री लूप्स टू लूप्स और फिर वन लूप बहुत सिंपल है आप प्रैक्टिस करिए इजिली आजाएगा यह देखिए इसी तरह से हम अपना डबल क्रोशिय स्टिच बनाते जाएंगे यह देखिए थ्री लूप्स में से टू लूप्स बनाएंगे फिर वन लूप बनाएंगे चीन में डालेंगे उनको फिर थ्री लूप्स फिर टू लूप्स और इसी तरह से हमारा डबल क्रोशिय का जो पैटरन है वो बनता जाएगा अब ध्यान से देखेंगे तो इजिली बन जाएगा यह इतना मुश्किल नहीं है यह देखिए इस तरीके से मैंने अपनी दूसरी चेन भी कम्प्लीट कर लिये और फाइनल स्टिच के लिए त्री लूप्स दू लूप्स और वन लूप्स दूबारा से थ्री चेन्स बनाएंगे और सेकंड स्टिच के अंदर डालेंगे तो हमारे एजिस भी बहुत अच्छे बनेंगे अगर उसी स्टिच में डाल देंगे तो हमारी एज में एजिस में बनाने में प्रॉब्लम हो जाएगी अब इसी तरीके से ये देखिए मैंने टू चेन्स बनाई है और ये हमारा डबल क्रोशिय स्टिच है ये देखिए आपके एजिस भी बहुत अच्छे बनेंगे इसी तरीके से आप बनाईए डबल क्रोशिय स्टिच बहुत आसान है आप बनाईए प्रेक्टिस करिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज शेयर लाइक और सब्सक्राइब माई चैनल और थैंक्स फॉर वाचिंग